नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel study today with Biplab में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम CUET UG 2023 के लिए domain arts paper history के 50 vvi Objective को देखने वाले हैं, यानी कि mcq type के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। ये क्वेश्चंस जो है एंट्रेंस टेस्ट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग CUET UG 2023 देने से पहले इन 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को जरूर देख के जाना। इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो चलिए इन 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। इससे पहले हम लोग जो है जियोग्राफी यानी कि भूगोल का 50 महत्वपूर्ण प्रश्न को देख चुके हैं। अगर अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए इन 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। तो चलिए इन 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला जो प्रश्न यहाँ पर दिया हुआ है कि अमेरिका में गृह युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? अमेरिका में गृह युद्ध कब प्रारंभ हुआ था? ये हुआ था 1861 में। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, 1861 आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह का चित्र किसने बनाया था? बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह का चित्र किसने बनाया था? तो ये बनाया था फारूक बेग ने। ठीक है, फारूक बेग जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि कृष्णदेव राय ने रायचूर दोआब पर किस वर्ष अधिकार कर लिया था? कृष्णदेव राय ने रायचूर दोआब पर किस वर्ष अधिकार कर लिया था? ठीक है, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा आपका 1512 में, ये आपका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न संख्या 4 कि कनिष्क का राज्यारोहण कब हुआ था? कनिष्क का राज्यारोहण कब हुआ था? तो ये हुआ था 78 ईस्वी पूर्व में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, 78 ईस्वी पूर्व। नेक्स्ट दिया हुआ है कि संविधान सभा की भाषा समिति ने अपनी रिपोर्ट को कब प्रस्तुत किया था? संविधान सभा की भाषा समिति ने अपनी रिपोर्ट को कब प्रस्तुत किया था? तो ये क्या था 12 सितंबर 1947 को, ऑप्शन ए सही होगा, 12 सितंबर 1947, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो ये किया गया था 26 नवंबर 1949 को, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि अशोक ने किस शिलालेख में रज्जुकों को यह आज्ञा दी गई कि वह प्रत्येक पांचवें वर्ष राज्यों का भ्रमण करें एवं जनता को धर्मोपदेश दें? चौथे, पांचवें, तीसरे या सातवें? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा तीसरे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि विजाद किस काल का प्रसिद्ध चित्रकार था? विजाद, विजाद किस काल का प्रसिद्ध चित्रकार था?
तो ये जो है बाबर काल में था, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, बाबर। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उन्नीस सौ इक्यावन। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता में किस धातु का प्रयोग किया जाता था? पीतल, कांस्य, लोहा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कांस्य हो जाएगा, ठीक है, कांस्य धातु का प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि महात्मा बुद्ध का जन्म किस वर्ष हुआ था? महात्मा बुद्ध का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है कि अकबर द्वारा इबादत खाना की स्थापना कब की गई थी? अकबर द्वारा इबादत खाना की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी पंद्रह सौ पचहत्तर में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है कि <clears throat> Awadh में किसके द्वारा सहायक संधि लागू की गई? अवध में किसके द्वारा सहायक संधि लागू की गई थी? तो ये लागू की गई थी वेलेजली के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट है कि किस वर्ष कांग्रेस द्वारा अंतरिम सरकार का गठन किया गया जिसमें नेहरू जी का उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित किया गया था? दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस, सोलह जून उन्नीस सौ सैंतालीस, सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस या पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दो सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि कृष्णदेव राय के समय किस भाषा का स्वर्णिम काल था? संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तेलुगु हो जाएगा। सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को एक एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है शाहजहानाबाद के हृदय स्थल चांदनी चौक की रूपरेखा को किसने तैयार किया था? तो ये तैयार किया था जहांआरा ने, जहांआरा आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 1920 का कांग्रेस का विशेष अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? लाला लाजपत राय, मदन मोहन मालवीय, जवाहरलाल नेहरू या महात्मा गांधी के द्वारा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू के द्वारा हुआ था, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी को कब प्राप्त किया? इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी को कब प्राप्त किया? तो ये प्राप्त किया था सत्रह सौ पैंसठ में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर विजय प्राप्त की। मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर विजय कब प्राप्त की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सात सौ ग्यारह ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, उन्नीस का बी सही होगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है असम में वैष्णव के मुख्य प्रचारक शंकरदेव की प्रमुख रचना है कीर्तन घोष, विजय, गीत गोविंद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कीर्तन घोष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट दिया हुआ है कि पुराणों का संकलन कब किया गया था? तो ये क्या किया गया था दो सौ ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? 540 ईस्वी में, चार सौ तिरासी ईस्वी में या 660 में या 500 में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 540 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। सभी से रिक्वेस्ट है एक एक लाइक और शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि सूफीवाद एक पूर्ण विकसित आंदोलन कब बन गया था? बारहवीं शताब्दी तक, तेरहवीं शताब्दी तक, ग्यारहवीं शताब्दी तक या पंद्रहवीं शताब्दी तक? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तेईस का सी सही होगा, ग्यारहवीं शताब्दी तक। नेक्स्ट है कि संतालों की बगावत कब प्रारंभ हुई थी? संतालों की बगावत कब प्रारंभ हुई थी? तो ये हुई थी अठारह सौ पचपन छप्पन में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है पच्चीस का, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो है उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, option number A, option number B सही होगा। नेक्स्ट है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत में कितनी देसी रियायतें थी? पाँच सौ बासठ, पाँच सौ तिरसठ, पाँच सौ चौंसठ या पाँच सौ अड़सठ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पाँच सौ बासठ हो जाएगा, option number A. Next next question यहाँ पर दिया हुआ है कि चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण कब हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यारोहण कब हुआ था? तो ये हुआ था तीन सौ इक्कीस ईस्वी पूर्व में, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट है कि सांची को एक विशेष, सांची को एक विश्व कलादाई स्थान घोषित कब किया गया था? तो ये क्या गया था 1989 में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा 1989। सांची को एक विश्व कलादाई स्थान घोषित किया गया था 1989 में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या उनतीस की विजयनगर साम्राज्य के महत्वपूर्ण जलाशय का नाम क्या था? तो महत्वपूर्ण जलाशय का नाम क्या था? कमलपुरम जलाशय। क्या नाम था? कमलपुरम जलाशय जो है आपका सही उत्तर होगा। तीस का है कि किस वर्ष मैनचेस्टर कॉटन कंपनी बनाई गई थी? किस वर्ष मैनचेस्टर कॉटन कंपनी बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी 1859 में, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है कि किसके अनुसार भारतीय संविधान एक अर्धसंघीय संविधान है? सुभाष कश्यप, केसी हेयर, आइवर जेनिंग्स या ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा केसी हेयर हो जाएगा, केसी हेयर के अनुसार, ठीक है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट दिया हुआ है कि किसके द्वारा यह कहा गया कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र था? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा एल ई आर रीच हो जाएगा, L E R Rich, option number A सही होगा। नेक्स्ट है कि अंतरिम सरकार की आखिरी बैठक कब हुई थी? अंतरिम सरकार की आखिरी बैठक कब हुई थी?
तो ये हुई थी चौदह सोलह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि आगरा के किले का निर्माण मुगल वंशीय शासक अकबर द्वारा कब कराया गया था? तो ये कराया गया था पंद्रह सौ तिहत्तर में। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है <clears throat> कि हम्पी की <clears throat> ऐतिहासिक इमारतें निम्न में से कौन सी थी? हम्पी की ऐतिहासिक इमारतें निम्न में से कौन सी थी? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, लोटस महल हो जाएगा, हजार राम मंदिर भी हो जाएगा और महानवमी डिब्बा भी हो जाएगा। इसलिए इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। नेक्स्ट है कि फायन एक चीनी यात्री था, वह किसके शासनकाल में भारत आया था? फायन एक चीनी यात्री था, वह किसके शासनकाल में भारत आया था? तो ये भारत आया था चंद्रगुप्त द्वितीय शासनकाल में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा, छत्तीस का ए सही होगा, चंद्रगुप्त द्वितीय। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि पुरुष पुरुष सूक्त से वर्ण व्यवस्था का पता चलता है, यह किस वेद में वर्णित है? ऋग्वेद में, अथर्ववेद में या सामवेद में या यजुर्वेद में? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऋग्वेद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि मुगल काल <clears throat> मुगल काल दीवान ए आला किस विभाग से संबंधित है? मुगल काल मुगल काल दीवान ए आला किस विभाग से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका वित्त मंत्री से, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अड़तीस का ए सही उत्तर हो जाएगा वित्त मंत्री। <clears throat> उनतालीस का है कि संताल संथाल आंदोलन किससे संबंधित है? मजदूर आंदोलन से या कृषक आंदोलन से या जनजातीय आंदोलन से या इनमें से कोई नहीं। तो उनतालीस का यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा जनजातीय आंदोलन हो जाएगा। संताल आंदोलन जो है जनजातीय आंदोलन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चालीस का है कि संविधान सभा में कुल कितने सत्र हुए थे? संविधान सभा में कुल कितने सत्र हुए थे? दस, ग्यारह, बारह या नौ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्यारह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि उत्तर पश्चिम क्षेत्रों में, उत्तर पश्चिम क्षेत्रों को नियंत्रण करने के लिए मुगल साम्राज्य की राजधानी लाहौर स्थानांतरित कर दी गई पंद्रह सौ पचासी में या पंद्रह सौ सतासी में या पंद्रह सौ अट्ठासी में या पंद्रह सौ नवासी में। तो ये <clears throat> स्थानांतरित कर दी गई थी आपका पंद्रह सौ पचासी में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट है कि संथालों का प्रतीक चिन्ह निम्न में से क्या था? हल, कुदाल, तीर धनुष या कुल्हाड़ी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका संथालों का प्रतीक चिन्ह निम्न में से क्या था?
तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, हल होगा या कुदाल होगा या तीर धनुष होगा या कुल्हाड़ी होगा। ठीक है, इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। इसको मैं छोड़ देता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। ठीक है, इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं किसका किसका आंसर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि मौर्य साम्राज्य का अंत कब हुआ था? मौर्य साम्राज्य का अंत कब हुआ था? तो ये हुआ था एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। जैन धर्म की शिक्षाएं निम्न में से क्या है? ईश्वर में अविश्वास, वेदों में अविश्वास, पंच महाव्रत के सिद्धांतों का पालन या ऑप्शन डी में है सभी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि पांचवी रिपोर्ट संसद में कब प्रस्तुत की गई थी? पांचवी रिपोर्ट संसद में कब प्रस्तुत की गई थी? तो ये की गई थी अठारह सौ तेरह में। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। छियालीस का है कि बम्बई के इनाम कमीशन ने कितनी जागीरें जब्त कर ली थी? तीस हजार, बीस हजार, चालीस हजार या पंद्रह हजार? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका बीस हजार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से कथन सत्य है? कथन एक है कि भारतीय संविधान का केंद्रीय अभिलक्षण ऐसा था जिस पर सभी की सहमति पहले से थी। और दो में दिया हुआ है कि गुलबदन बेगम की तुर्की और फारसी दोनों भाषाओं में पकड़ थी। तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है केवल एक, ऑप्शन बी में है एक और दो दोनों, ऑप्शन सी में है केवल दो और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा कथन एक भी सत्य है और कथन दो भी सत्य है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है अड़तालीस का कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। कथन एक में दिया हुआ है कि कार्ल मार्क्स ने कहा है कि यह अंग्रेजी घुसपैठिया था जिसने भारतीय हड्डी को तोड़ दिया और चरखे का नाश कर दिया। और दो में दिया हुआ है कि शास्त्रों के अंतर वर्ण विवाहों को वर्जित माना गया है। ऑप्शन में है केवल दो, एक और दो दोनों, केवल एक, ऑप्शन डी में है कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा एक और दो दोनों हो जाएगा, दोनों कथन सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है कि सुमेलित कीजिए सूची वन और सूची दो से। ठीक है, सूची वन में दिया हुआ है इबादत खाना, आगरा का किला, इलाहाबाद का किला, फतेहपुर सीकरी। तो देखिए यहाँ पर इबादत खाना का आ, हो जाएगा आपका एक के साथ मैच हो जाएगा, पंद्रह सौ पचहत्तर के साथ मैच हो जाएगा। आगरा का किला जो है आगरा का किला जो है आपका मैच हो जाएगा, दो से हो जाएगा। और इलाहाबाद का किला जो है ये बनाया गया था पंद्रह सौ तिरासी में, ये भी हो जाएगा तीन के साथ मैच, और चार भी चार के साथ मैच हो जाएगा। फतेहपुर सीकरी भी हो जाएगा डी चार के साथ, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ए एक, बी दो, सी तीन और डी चार के साथ मैच हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, सुमेलित कीजिए, सूची वन में दिया हुआ है, सूची दो के साथ मैच करना है आपको। यहाँ पर संविधान पर हस्ताक्षर किया जाना, भारत में आम चुनाव, कांग्रेस द्वारा अंतिम सरकार का गठन, प्रथम पंचवर्षीय योजना। तो यहाँ पर देखिए संविधान पर हस्ताक्षर किया जाना, इसके साथ मैच हो जाएगा आपका 1945 में हस्ताक्षर हुआ था, इसके साथ मैच हो जाएगा। भारत में आम चुनाव हुआ था, भारत में भारत में आम चुनाव कब हुआ था? ये हुआ था आपका नहीं, संविधान पर हस्ताक्षर किया किया गया था उन्नीस सौ उनचास में, इसके साथ मैच हो जाएगा, ठीक है। ए के साथ चार मैच हो जाएगा। और भारत में आम चुनाव हुआ था आपका 1945 में हुआ था। कांग्रेस द्वारा अंतिम सरकार का गठन हुआ था 1946 में, और प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। तो ये मैच हो जाएगा, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चार तीन दो एक, ए के साथ चार हो जाएगा, ए के साथ चार हो जाएगा, ठीक है, और बी के साथ तीन मैच हो जाएगा, सी के साथ दो हो जाएगा और डी के साथ एक हो जाएगा। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो ये था पचास vvi Objective. वीडियो को अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।